नमस्कार, आप देख रहे हैं MPTak, आपके साथ मैं हूं अमित तिवारी। अहम मुद्दे को आप तक लाता हूं, पूरी खबर आपको बताता हूं, लेकिन उससे पहले मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के बड़े ऐलान से जुड़ा हुआ ये ट्वीट आपको दिखाता हूं। देखिए शिवराज सिंह चौहान का ऐलान से जुड़ा हुआ ये ट्वीट। ट्वीट आपने देखा, 2021-22 के बजट की होने लगी मध्य प्रदेश में तैयारी और इस बार मंत्री, सीएम और अधिकारी अकेले नहीं बनाएंगे बजट। इस बार मध्य प्रदेश की जनता के हाथ में आ गया है बड़ा पावर। जी हां, अब महंगाई को लेकर जनता खुद तय कर देगी बजट में क्या महंगा हो या नहीं हो। शिवराज सिंह चौहान ने उठाया है ये बड़ा कदम, कैसे मैं आपको बता दूं। दरअसल 2021-22 के बजट को लेकर शिवराज सिंह चौहान चाहते हैं कि मध्य प्रदेश की जनता जो है वो सुझाव दे कि बजट कैसा होना चाहिए, यानी कि जनता के सुझाव को मुख्यमंत्री सुनेंगे। कैसे? एमपी सरकार का जो वेबसाइट है my gov government M I G O V, उस पर लोग अपने सुझाव भेजेंगे कि बजट में देखिए ये चीज़ मध्य प्रदेश में महंगाई होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, बजट कैसा होना चाहिए। तो मध्य प्रदेश की जनता जो है वो अपने सुझाव देगी मुख्यमंत्री को। और मुख्यमंत्री ने यहाँ तक भी कहा है कि जो सुझाव अच्छे लगेंगे जनता के, उन लोगों के साथ वो वर्चुअली मीटिंग करेंगे, यानी कि जनता के वो चुनिंदे लोग जिनके सुझाव पसंद आएंगे बजट को लेकर, उनके सुझाव को ध्यान में रखते हुए मुख्यमंत्री बजट बनाएंगे मध्य प्रदेश का। यानी कि अब जनता के हाथ में ये कमान आई है कि महंगाई कैसी होगी, यानी बजट को लेकर जनता जो चाहेगी उस बात को सरकार सुनेगी, सुनेगी नहीं, सुनने के बाद उसको लागू करने के लिए या बजट में शामिल करने के लिए उस चीज़ को सरकार जो है वो अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेगी। यही वजह है कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, दरअसल इसको आप ऐसे समझिए कि आत्मनिर्भर भारत को लेकर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की जो मंशा है कि आत्मनिर्भर प्रदेश बने, तो आत्मनिर्भर प्रदेश में जनता अगर सबसे पहले आगे रहे तो जनता के सुझाव से एमपी में बजट कैसे बने। और अकेले जनता नहीं, मध्य प्रदेश के वो लोग भी जो मध्य प्रदेश में रहते हैं, चाहे वो अर्थशास्त्री हों, वैज्ञानिक हों या तमाम वो विद्वान लोग जो हैं जो बजट को लेकर अपना नज़रिया दे सकते हैं, यानी कि जो बता सकते हैं एमपी सरकार को कि देखिए ये चीज़ जो है बजट में इस तरीके का प्रावधान रखा जाए, मध्य प्रदेश का बजट का स्वरूप कैसा हो, मध्य प्रदेश के बजट में क्या होना चाहिए। तो ऐसा पहली बार होने जा रहा है। हम देखते हैं कि वित्त मंत्री की पिटारा लेके आते हैं बजट का, लेकिन मध्य प्रदेश में इस बार शिवराज सिंह चौहान कोशिश कर रहे हैं कि जनता ही सुझाव दे दे, जनता बता दे, अकेले अधिकारी, मंत्री और सीएम ना बनाए बजट, जनता जो सुझाव दे उसके आधार पर बने एमपी का बजट। यानी कि जनता के हाथ में अब ये चीज़ हो कि जनता बताए कि सरकार को बजट में क्या रखना है, किस चीज़ का प्रावधान करना है। यही वजह है इसको माना जा रहा है कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान एक बड़ा प्रयोग करने जा रहे हैं मध्य प्रदेश में जनता के सुझाव को लेकर। देखने वाली बात है कि अब जनता किस तरीके के सुझाव देगी और बजट जो होगा मध्य प्रदेश का वो जनता से कितना जुड़ा हुआ होगा। आप देखते रहें MPTak.